आज विश्व प्रसिद्ध कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर मेरी life lifestyle for environment slogan के साथ कॉर्बेट कार्यालय रामनगर से ढिकुली क्षेत्र तक साइकिल रैली निकाल कर दिया जागरूकता का संदेश। बता दें कि धरती और मानव जाति की रक्षा के लिए पर्यावरण की रक्षा जरूरी है। मनुष्य और पर्यावरण का गहरा संबंध है, क्योंकि प्रकृति के बिना जीवन का अस्तित्व नहीं हो सकता। प्रकृति के साथ सद्भाव बनाए रखना सभी मनुष्यों के लिए आवश्यक है, लेकिन प्रौद्योगिकी का आमूल चूल विकास और आधुनिक जीवन शैली में वृद्धि पर्यावरण को खतरे में डाल रही है। पर्यावरण जागरूकता और स्वच्छता के लिए हर साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 5 जून को अलग अलग थीम के साथ विश्व पर्यावरण जागरूकता और स्वच्छता के लिए विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। बता दें कि प्लास्टिक बहुत बड़ी मात्रा में पर्यावरण को सीधे नुकसान पहुंचाता है। सभी देशों का 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने का लक्ष्य था, लेकिन ज़मीनी स्तर पर प्रतिबंध के बाद भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक का उपयोग आज भी जारी है। हर साल अलग अलग थीम के साथ 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस पर दुनिया भर के लोगों से आग्रह करता है कि वे अपने कार्यों में छोटे छोटे बदलाव करें, कूड़े से बचें, पेड़ लगाएं, पेड़ों को काटने से रोकें। विश्व पर्यावरण दिवस पहली बार संयुक्त राष्ट्र द्वारा साल 1972 में बनाया गया था। गौरतलब है कि नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर सत्तानवे से निन्यानवे प्रतिशत प्लास्टिक जीवाश्म ईंधन फीड स्टॉक से प्राप्त होता है। मात्र एक से तीन प्रतिशत बायो यानी कि पौधे आधारित प्लास्टिक होते हैं। 1950 में दो मिलियन टन प्लास्टिक का उत्पादन होता था, वहीं 2015 के आंकड़ों के अनुसार उत्पादन तीन सौ इक्यासी मिलियन टन तक पहुंच गया है। 2014-15 के आंकड़ों के अनुसार वैश्विक स्तर पर प्रति व्यक्ति प्लास्टिक का उपयोग 28 किलोग्राम है। भारत की बात करें तो आज़ादी के बाद से प्लास्टिक उपयोग देश में लगातार बढ़ रहा है। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार 1990 में 0.9 मिलियन टन प्लास्टिक उपयोग 2018 तक 18.45 मिलियन तक पहुंच गया है। भारत में प्लास्टिक उद्योग रोजगार पैदा करने के मामलों में काफ़ी आगे है। देश में तीस हज़ार के करीब प्लास्टिक उद्योग हैं। इनमें ज़्यादातर छोटे और मध्यम उद्योग हैं। इससे चार मिलियन यानी कि 40 लाख लोगों को रोजगार मिलता है। 5.1 लाख करोड़ रुपए यानी कि तिहत्तर बिलियन अमेरिकी डॉलर मूल्य का रोजगार पैदा करता है। भारत में सबसे ज़्यादा चौबीस फीसदी प्लास्टिक का उपयोग पैकिंग के लिए, कृषि कार्य के लिए तेईस फीसदी, घरेलू उपयोग वाली सामग्री में दस फीसदी उपयोग होता है। भारत में 2019-20 के आंकड़ों के अनुसार हर साल 3.4 मिलियन प्लास्टिक कचरे का उत्पादन होता है। 2016 से 20 में बीते पाँच साल की तुलना में प्लास्टिक कचरा उत्पादन डबल हुआ है। गोवा, दिल्ली और केरल प्रति व्यक्ति सबसे ज़्यादा प्लास्टिक कचरा उत्पादन करने वाले राज्यों में टॉप पर है। वहीं नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा सबसे कम प्लास्टिक कचरा उत्पादन करने वाले राज्यों में शामिल है।
सेंट्रल के अनुसार प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार भारत में प्रति साल लगभग तीन दशमलव चार सात मिलियन टन प्लास्टिक कचरे का उत्पादन होता है। प्रति व्यक्ति कचरा 700 ग्राम से बढ़कर 2500 हो गया है। प्लास्टिक से पैदा हुए कचरे का रिसाइकलिंग नहीं होना बड़ी समस्या है। देश में कुल प्लास्टिक कचरे का केवल 60 प्रतिशत एकत्र करता है, बाकी 40 प्रतिशत बिना एकत्र किए प्रवेश करता है। अपशिष्ट के रूप में ये पर्यावरण को सीधे नुकसान पहुंचाता है। 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को चरणबद्ध तरीके से समाप्त करने का लक्ष्य था, लेकिन जमीनी स्तर पर प्रतिबंध के बाद भी सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग जारी है। भारत ने भी पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए कानून पारित किए हैं। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 19 नवंबर 1986 को लागू किया गया था। देश में छोटे-छोटे कार्यक्रमों और योजनाओं के माध्यम से पर्यावरण की रक्षा के लिए विभिन्न पहल की जा रही है। हर साल विश्व पर्यावरण दिवस एक थीम का उपयोग करके दुनिया भर में मनाया जाता है। साल 2023 में विश्व पर्यावरण दिवस बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन अभियान के आसपास मनाया जा रहा है, ताकि लोगों को ये याद दिलाया जा सके कि प्लास्टिक के आसपास उनके कार्य पर्यावरण के लिए मायने रखते हैं। वहीं जानकारी देते हुए कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के निदेशक डॉक्टर धीरज पांडे ने बताया कि विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर कॉर्बेट प्रशासन द्वारा साइकिल रैली के साथ ही 1700 से ज़्यादा विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन अलग-अलग स्थानों पर आयोजित किया गया, जिसमें 38 से ज़्यादा स्कूल के 3500 से ज़्यादा बच्चों ने प्रतिभाग किया। इसके साथ ही 45,000 से ज़्यादा स्थानीय लोगों ने भी पर्यावरण संरक्षण के कार्यक्रमों में प्रतिभाग किया। उन्होंने कहा कि इस साल विश्व पर्यावरण दिवस की 50वीं वर्षगांठ है, जो हैशटैग और slogan hashtag beat plastic pollution का उपयोग करते हुए प्लास्टिक प्रदूषण के समाधान पर ध्यान केंद्रित करना हमारा मकसद है। उन्होंने कहा कि सिंगल यूज प्लास्टिक से होने वाले दुष्परिणाम को लेकर भी एक जागरूक कार्यक्रम ढिकुली में रखा गया है। धीरज पांडे ने कहा कि कॉर्बेटपार्क में सिंगल यूज प्लास्टिक का उपयोग पूरी तरह प्रतिबंधित है। उन्होंने कहा कि हमारी मुहिम है कि पार्क के आसपास के वन क्षेत्रों और आबादी में भी सिंगल यूज प्लास्टिक को प्रतिबंधित किया जाए और इस ओर भी हम प्रयासरत हैं।
देखिए, आज विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर जो मेरी लाइफ लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट जो कार्यक्रम पिछले कई दिनों से चल रहा है, उसके अवसर पर ये साइकिल रैली निकाली गई है। मेरी लाइफ जो कार्यक्रम है, इसके अंतर्गत कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में लगभग साढ़े सत्रह सौ कार्यक्रम अलग-अलग जगहों पर आयोजित किए गए, जिसमें लगभग अड़तीस स्कूल के बच्चे भी सम्मिलित हुए। लगभग साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने इसमें प्रतिभाग किया है। इसके अतिरिक्त लगभग पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा स्थानीय लोगों ने और जो टूरिस्ट कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में आते हैं, उन लोगों के द्वारा भी इस कार्यक्रम में प्रतिभाग किया गया है। इसमें हमारा उद्देश्य यही था कि जो सस्टेनेबिलिटी की तरफ हम लोग अपनी लाइफस्टाइल को ले जाएं, ये एक मैसेज कन्वे करना था। माननीय प्रधानमंत्री जी के।
आदेशानुसार, उनके निर्देशानुसार और उनके विजन को ध्यान में रखते हुए इस कार्यक्रम को कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में बहुत बृहद स्केल पर आयोजित किया गया है, जिसमें माइंडलेस कंजम्पशन को कम करते हुए माइंडफुल यूटिलाइजेशन की तरफ आगे बढ़ने का प्रयास हम लोग सब लोग मिलकर करें। और ये एक मिशन मोड में ये कार्यक्रम हमने किया है। इसका समापन आज नहीं होगा क्योंकि हम लोग अपने जीवन काल में, हमारा प्रयास है कि हम लोग अपने जीवन काल में इसका इस प्रकार के सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन को हम लोग आगे ले जाएंगे। इसके अलावा आज ढिकुली में सिंगल यूज़ प्लास्टिक के संबंध में भी एक कार्यक्रम रखा गया है, एक क्लीनिंग ड्राइव का आयोजन किया गया है। कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में प्लास्टिक पूरी तरह से प्रतिबंधित है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक का उपयोग पूरी तरह से प्रतिबंधित है और आने वाले समय में हमारी कोशिश है कि उसके आसपास के जो वन क्षेत्र हैं उनको भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक से पूरी तरह मुक्त कर दिया जाए। तो इस तरफ हम लोग पूरा पूरा प्रयास कर रहे हैं।
सर रैली कहाँ से कहाँ तक की है?
देखिए, रैली आज यहाँ हमारे कैंपस से स्टार्ट हुई है रामनगर में और ये ढिकुली में जाकर समाप्त होगी और इसके बाद वहाँ पर एक प्लास्टिक क्लीनिंग ड्राइव का आज आयोजन किया गया है। इसके पश्चात दिन में भी विभिन्न रेंजों में अलग-अलग कार्यक्रम किए जा रहे हैं, जिसमें स्थानीय टूरिस्ट को भी हम लोग इन्वॉल्व कर रहे हैं, उनका सहयोग प्राप्त कर रहे हैं और साथ ही साथ हमारा स्टाफ और स्थानीय जो हमारे रामनगर और आसपास के क्षेत्र के जो जनप्रतिनिधि हैं, जो लोग हैं, उन लोगों का भी इसमें प्रतिभाग रहेगा।